अब देखिए website खुल गया है अब आपको create you health id इस पर आपको ok करना है इसको ok करने के बार generate भी अधार अगर आपके पास अधार कर से mobile number link है तो आप इस पर ok करिएगा अगर आपके आधार कार्ण से link नहीं है तो आप आप इा जो click क्लिखा है एक click पर आप ok करिएगा अगर हम आधार कार्ण पर लीफ्ल कार्ण करते हैं तो हमारा KYC awadic आटोमेटिक आधार कार्ण के जरीए हो जाता है अगर हम मोबाइल नमबर अधार काड में नहीं है, तो आपको यह किलिक करना है, किलिक पर पर करने के बाद कुछ ऐसा आया है, अब आपको इस पर किलिक करना है, अभी किलिक करने एक बार मोबाइल नीचे जाना है एग्री करना है एग्री के नीचे भी एक बक्स बना है इसमें भी आपको किलिक कर देना है और सुब्मिट के आक्षन देगा तो नेट सलो है, सुब्मिट आ गया है, अब आपके यहां सुब्मिट कर जाना है, अब एक OTP आएगा मोबाइल पे, जो नमबर आप दिये है, तो नेट सलो है, आप लोग बने रहे हैं वीडियो में, इसके बाद आएगा OTP का अक्षन, यह देखिए आए चुका है, अब मैं OTP, डालता हूँ, 3862, अब इसे में आपको फर्स्ट नेम लिखना है, फर्स्ट नेम डाल दिया, यह जनम तिति डालना है, यह जनम के डाल दिया, यह महिन डालना है, यह बर्स डालना है, अब यहाँ पर आपको पासवर्ट डाल लेना है, वहाँ, पर्स पर्स, वहाँ, यहाँ, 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 अब में फरम भर दिया हूं, फरम भरने के बाद आप यहां पर आपको सब्मिट फर, नीचे सब्मिट है, यहां पर आपको सब्मिट फर होके कर देना है, यहां पर आपको एक पी एचार एड्रेस बनाना है, जैसे के हम अनुप कुमार कुमार, यह होगे है, अनुप कुमार, यह आपको डालने के बाद आपको यहां सब्मिट फर, ओके कर देना है, यहां प्रा झापको ।